कर्म खंड की बानी जोर तिथे होर न कोई होर तिथे जोद महाबल सूर तिन मेराम रिया भरपूर तिथे सीतो सीता महमामाएं तांके रूप नकतने जाएं ना ओए मरे नठाके जाहें जिन कैराम से मनमाहें तिथे भगत वसे के लो करे अनंद सचा मन सोय साच खण वसे निरंकार करकर वेखे नदर निहार तिथे खंड मंडल वर भंड जे को कथे तांत नांत तिथे लो लो आकार जिवजी हुकमते वेत्युकार वेखे विक्से करवीचार नानक कतना करडा सार करम खंड बक्षिश दा खंड रह्मत दा खंड करो जतन जे हुए महरवाना सहिव कन ने यतन कर उपरा लेकर तेरे ते महरवानी दी बर्खा हो जाए रह्मत दी बारिश हो जाए ये ठीक है कि उल्रहमान उल्रहमी रहीम इसलाम ने कह देता है ते बड़ाई रहम दिल है रह्मत दा सागर है इसी तरी के नाल गुर्गोबिन सिंग जी महराजी केंद ने दोखन देखत है पर देत नहारे इतनी महान उस दी बख्षिश ते दाया है कमजोरियां ते दोख देख देया हैंवी सब कुछ देई जान दै चोलियां च पाई जान दै भरपूर करी जान दै साहिब के ने सुभाव है उस दा रहमत बख्षिश पर कोई मनुख अपनी अखां बंद कर लवे ते सूरज दी रोशनी तों संबंद टूट जान दै इसे तरीके नाल कोई पिठ कर लवे कोई चिंतन ही ना करे ते प्रमात्मा दी बख्षिश तो बंजया रह जान दै उदी रहमत तों जिड़ी बहुत परबल रहमत है उस तो बंजया रह जान दै ये ते ठीक है कि सूरज दिया किरना ते रोशनी उस मनुकदते भी पैरे ये जिसने अपनी अक्षां बंद की थी हैने पर उस रोशनी तो लाब उठा सके एए उन अच्छा है क्योंके अक्षां इसने बंद की थी हैने नास्टिक तो नास्टिक दुष्दते भी प्रभूदी बख्षिश हो रही है रहमत हो रही है चोरते यारते भी हो रही है दुषते भी हो रही है जालमते भी हो रही है पर उस दी रहमत तो पूरन ताउरते फैज्याब होया जा सके इदे कुल पातरता नहीं है पातरता की है अक्खां कोलनिया धार्मक साधना ते सदसंग है यह स्वास्ते कि मनुख अपने आपनों इस योग बिना लवे इतनी पातरता प्रापत कर लवे कि प्रमात्मा दी बक्षिश तेनाल इदा पातर भर जाए इदा भांडा भर जाए माराज के दिन ओ करम खंड ओ जो बक्षिशता खंड है ये परशिंदा लवज है करम करम खंड की बानी जोर बक्षिशता जो खंड है रहमदा जो खंड है इतनी बनतर इतनी अवस्ता जोर वाली है जित्थे तीसरे खंड दी अवस्ता बड़ी सुंदर कई उत्थे चोथे खंड दी अवस्ता बारे साइव केंद ने इस जोर वाली है बल इत्थे पहुंचे हो या मनुख ताक्तवर हो जानता है इत्थे पहुंचे हो या मनुख देखो बड़ी पारी शक्ती आजान दिके सहब इन फ्रमान पे कर देने कर्म खंड की बानी जोर तित्थे होर न कोई होर कर्म खंड देच पहुंचे हो या मनुख प्रमात्मा इस धंग देच लीन हो जानदा है हुन उत्थे होर नहीं ओ प्रमात्मा देच है प्रमात्मा उस दे विच है इस धंग दी अवस्ता बन गई हुन प्रमात्मा दे गुण उस दे अपने गुण हो गई हुन प्रमात्मा दा सुभाव उस दा सुभाव हो गया उन प्रमात्मा दी शक्ति इस ब्रम ग्यानी दी ही शक्ति हो गई ब्रम ग्यानी सगल स्रिष्ट का करता सुखमनी साब दी अगम्मी ए रचना बिशुखमनी दी राही सद्गुर देवजी महराज ने सिद्गर्ण दी कोशिश कीती है कि जो प्रमात्मा कर रहे है वो ही ब्रम ग्यानी कर रहे है जो प्रमात्मा दी करित है वो ब्रम ग्यानी दी करित है ब्रम ग्यानी नो ऐसा मैसूस हो जानद है क्यों कि वो प्रमात्मा देच है प्रमात्मा होन उस देच है उन जो कुछ भी हो रहे है दू जाते कोई है नहीं तीजाते कोई है नहीं इतनी अगम्मी लीनता तो सैवकनन तिथे होर ना कोई होर उन उत्थे कोई होर नहीं है पर इस अवस्था दिच काउन पहुँच देने तिथे जोद महांबल सूर तिन में राम रहा भरपूर इस कर्म खन देच कोई पौँच देने महा बली योधे सूर में जोध महा बल सूर कतनी दे सूर में करनी दे सूर में साधना दे सूर में इस तरह दे महा बलवान बंदे जिना दा दिन रात अपने मननल जगड़ा है और यह हकीकत है जो मन नाल जगडा नहीं करेगा अपनी सोचन शक्ती नाल जगडा नहीं करेगा जगद नाल जगडा करेगा और जो अपने आपदे नाल नहीं लड़ेया आखरी इस शक्तिनों किसे पासे ते खत्म करना है तो जगत नाल लड़के शक्तिनों वो जाल करेगा पर एक अदुती घटना घट दिये जद बंदा अपने आपदे नाल लड़दा है ते भरपूर शक्तियां दी प्राप्ती हो जाँ दिये ते जद बंदा जगत नाल लड़दा है तो अपनी शक्ति गवा बैठता है अपनी ताकत गवा बैठता है लड़े भगत भी ने लड़े राजनी तक भी ने राजनी तक जगत नाल लड़दे ने भगत अपने आप नलक्त ए बड़ी कीम्ती पंक्ति है सर्व लोग रंत दी खालसा सो जो करे नित जंग खालसा सो जो चड़े तुरंग खालसा ती ओ है जो विचारा दे कोड़े ती अस्वार होए और खालसा हो है जो निता पती अपने आप देनाल जंग करे अपने आप देनाल लड़े यह जो भगत कवीर ने कह दिता है गगन दमामा बाजियो परेव निशाने घाओ खेत जो मांडेओ सूरमा अब जूजन को धाओ मनुखा जनम तेनों मिले आए जूजन लई लड़न लई जगण लई और नहीं लड़ेंगा नहीं जगणेंगा हार जाएंगा रह जाएंगा पिछे रह जाएंगा तो जो बाहर नहीं लड़दा जगणदा नहीं संगर्ष नहीं करदा समाज नाल जगत नाल संसार नाल देखन देचाया पिछे रहे जानता है पर जो अपने आप दिनल नहीं लड़दा जगड़दा नहीं ओ अध्यात्मक मंडल देच पिछे रहे जानता है राजनी तक जो जगतनों जित के राजा बनदा है संत जो अपने मननों जित के राजा बनदा है और सही मैने अच संत ही राजा है राजा शवद तो मुराद रजे आओया त्रिप्त जेने मननों जिते है वही त्रिप्त है बाकी ते सारे बुखे ने बाकी ते सारे कंगाल है तो जगतनों जित के सताधारी होना ये ते बहुत बड़ी हिंसा करकी हो सकेगा पर अपने आपनों जितके ते रामदे सिंगासन ते बिराजमान हो जाना एदिच कोई हिंसा नहीं एदिच ते जगदी तामीर है जगदी उसारी है जगदा कल्यान है जगदी सुख ते शांती है पर हकीकत है कि अपने आपनों जितना इतना कठन है कि सारी दुनिया नों जितन वाला मनुख अपने आप दे हत्थों हार जंद है सारी दुनिया ते हुकम चलान वाला मनुख अपने मन ते हुकम नहीं चला सकता मन दादास है जगत दिछ बादशा है बार हुकमरान है पर अंदरों गुलाम है भगत अंदरों भी बादशा है बारों भी बादशा है इस वास्ते केन ने भगत थे हुकम ने कीता जा सकता है फकीरानों बाबर ने हुकम कीता है कि मेरा पुत्र हुमाईयों बिमार है ये दिले दौा करो ते सारे फकीरा ने दौा की थी भई हुमाईयों राजी होए राजी होए पकड़ के गुरुनानिक नो भी लेंदा गया क्योंकि हुमाईयों राजी नहीं होया सी ते बाबर हुकम करदा ऐ गुरुनानिक ते ऐ हिंदी फकीर ऐ गुरुनानिक मेरे पुत्र ले दौा करो तो सत्गुर कें लगे दौा बादशादे हुकम तो नहीं निकल दी दौा संत दी रजा चो निकल दी उदी मर्जी चो निकल दी ते जिसने द्वा तेरे हुकम दे तैद कीती है ओ द्वा द्वा ही नहीं है ओ अरदास अरदास ही नहीं है ओ फली बूत नहीं होएगी सारे फकीरा ने द्वा कीती है तेरा हुमाईयों राजी नहीं होया क्यों कि एक दुआ तेरे हुकम तो निकली है ते बाबर सुन ले जितने चिर तक तेरा हुकम है मेरे अंतिश करन तो दुआ नहीं निकलेगी तो अपने हुकम नो एक पासे कर मेरी दुआ हरेक लेए सारे या लेए पर जाबर केंदा है नहीं मैं जेल दे सुट दें pó कुदर्ती गल जबर कीता तशद्द कीता जेल दे गुरुनानिक देव जी महराज नो पादेता ते आखे आनंई दुआ नहीं निकलेगी हुकम दे चाहूं दुआ नहीं निकल दी रजा दे चाहूं दुआ निकल दी ए बाबर जद पैरी पे है कदमा ते पे है रोया है अगमी कृष्मे गुरुनानिक दे वेख के ते प्रार्थनन कीती ते आखिया ऐ फकीर ऐ गुरु बाबा हुन ते बक्षिश कर साहिब करने लगे हो गई बक्षिश क्योंके हुन तो खुदी दुआ कर लई है पहले तो हुकम देच जी रहे हैं हुन तो दुआ देच जी रहे हैं हुन तेरे अंदरों दुआ निकली है ते जितनी गहरे तल देच तेरे अंदरों दुआ निकली है याद रख बाबर ये वियरत नहीं जाएगी एक कम करेगी एक अपना जो है असर जमाएगी तो जो अपने आपनो जित लें देने बस एही सूर में ने एही महांबली ने एस वास्ते साहब के ने इस सवस्ता दिश जो पहुँचे ने उते महांबली ने तित्थे जोद महांबल सूर तिन में राम रहा भरपूर उना दे रोम रोम देच राम भरपूर है समाया हुए है ओ राम देच ऐसे लीन ने तित्थे सीतो सीता महमा माए उनने अपने आपनो प्रमात्मा देच इस ढंगनाल ओत परोध कीता है भाव सीले है महराज के ने कि उनना दे रूप उन बियान ही ने कीते जासल दे एक मिख हो गए ने तांके रूप ना कतने जाए प्रमात्मा देच ऐसे ओध प्रोध हो इने प्रमात्मा देच आलो उनने अपने आपनो ऐसा सीले है एक मिख कर ले है जितना हुण प्रमात्मा सुन्दर है उतने ही सुन्दर हो गए ने हुण जितना प्रमात्मा महान है उतने ही महान हो गए ने लियाजा हुण इना दी महमा और इना दे रूप बियान तो परे हो गए ने साइव किन ना ओए मरे ना ठाके जाए इस तरह दे जोदे महांबली ते सूर मेंने कताई मरदे ने शरीर ते मरण धर्मा है लेकिन ओ अमर तक प्रापत हो गए हुन मुड़के नहीं मरणगे इत्थो मुरादे है हुन नहीं मरणगे भाव आम जगत जम दाय मरदाय जम दाय मरदाय जम जम मरे मरे फिर जम में बहुत सजाए पयादे सलंगे इह हुन नहीं मरणगे क्यों कि इना नुई परम जिंदगी दी प्रापती हो गए नानिक बद्धा घरत हाँ जित्हे मिर्ते ना जनम जरा हुन इना दी माउत नहीं हो गएगे इनानू अध्यात्मक जिंद्गी दी प्राप्ती हो गई है माराज केंदने इस तरह दी जड़े पुर्षने ए विकारां दे हत्थों होन मन दे हत्थों ठगाए नहीं जान दे देखन दे चाया है सारी दुनिया नू ठगण वाला बंदा अपने मन दे हत्तों ठगा जानता है सारी दुनियानू ठगण वाला मनुख अपने आप तो ठगा जानता है और एक कितनी वड़ी अनगहली है साहिव के इनने इस अवस्ता दिच पहुँचे होये मनुख ठगान दे नहीं इनानू क्रोध नहीं ठग सकदा इनानू लोब नहीं ठग सकदा इनानू त्रिशना नहीं ठग सकदी इनानू मो नहीं ठग सकदा इनानू अहंकार ते काम नहीं ठग सकदा इनानू जहूट ते निंदा ठग नहीं सकदी जदके आम बंदा कदम कदम ते ठगा जानता है भगत कदम कदम ते इना नू ठग लेंदा है एकल वक्री है कि भगत जगत दे ठगा जाए लेक्न भगत विकारा तो कदि अपने आप नू नो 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 ठगाना ता और obtain के तो उसदी फते होंदी जै हंकार दे उसदी फते होंदी ओई नानो थक लेंदा ए विकार भगत नो नहीं थक सकते तो सैव करें ना ओई मरे ना ढडाके जाये जिनके राम वसे मन माँए जिनके राम वस्दा है नाओ कदी मर देने ते नाईं कदी जो है ठगाए जानेँ ति थे भगत वसे केलो इस अवस्था दच कई लोकां दे भगत वस देने भाव करम खरन देज ये नहीं कि सर्फ एक तबके एक मजब या एक कहर एक शेर या एक प्रांथ या एक मुलक दे बंदे पहुंच देने नहीं सहciones को यें सवस्ता देज कई लोकां दे भगत पहुंच देने गुलाब दा बोटा जे हिंदुस्तान दे चलाईए ते गुलाब देंदा है पर जे ओ इरान देच भी लादेए ते आकदे फुल नहीं उगदे उत्थे भी गुलाब दा ही फुल होंदा उसे बोटे नो किसे यॉरप दे देश दे चलादेए ते उदे चलाए कर तुमा नहीं पैदा होवेगा उदे चलाब दा फुल पैदा होवेगा तो सहे भी केंदेने जिस धर्दी देच जिस मुलक देच जिस कौम देच जित्थे भी कोई प्रमातमा दा नाम लेंदा ओ गुलाब दी तरा खिळ उठदा है ऐस वासते भगत अनेकाँ प्रांतां दे हएंदेन। कै देशां दे हैंदेने। और कै लोकां दे हैंदेने। सेवकनिस कर्म खंडेच कई पूरियां दे कई लोकां दे भगतने तित्थे भगत वसें के लोए अगर इस अवस्ता देच वेखणावे समुच्चे जगतनों ते हर देश दे अनेकां भगताउन गे हर देश ने अनिका ब्रहम गयानी खुदातर्स और खुदाशिनास फकीर पैदा कीते ने हर देश ने Sanत ते पहगत पैदा कीते ने अगर एक मुलक इस ढंगदा दावा करे सःड़े देश देश 천त पैदा होईने पहगत पैदा होईने ताय इस दे मतलब नहीं किसे होर देश ज़च कोई संत पैदा यह नहीं होगत हर देश देश लुग देश भगत पैदा हों देने हर जुग-जुग भगत ऊपाया पैज रखदा आया राम राजे अगर कोई यह वी आखे को 충 450 होगत होगी जिने हुन नहीं सैवकर नहीं हर युग दिच भगत हुन देने हर समय दिच भगत हुन देने जैसे हर समय दिच सूरज होया है चंदरमा होया हर समय दिच फुल खिड़ देने जि आज तो हजारां साल पहले फुल खिड़ दे सन ता हुन भी फुल खिड़ देने ए ठीक है कि आ आज तो हजारां साल पहले भी कंडे सन, आज भी कंडे ने, तो भगत जे आज तो हजारां साल पहले सन, ता हुन भी ने, ते जे शैतान आज तो हजारां साल पहले सन, ता हुन भी ने, हर नाकश पहले भी से, हुन भी है, प्रहलाद पहले भी सन, हुन भी है, राम पहले भी से होनवी है रावन पहले वी सन होनवी ने अनेका दी असमत लुटन वाले अनेका नो तबाहते बरवाद करन वाले आजवी मौझूद ने इती हर युग दे चौंदे ने हर समें दे चौंदे ने और हर थांते ने सहीव किनन तित्थे भगत वसें के लोए इस अवस्ता देच कई लोकां दे भगत आके वस देने भाव कर्म खण देच पहुच देने कई देशां दे भगत कई प्रांतां दे भगत करे अनन्द सचा मन सोय मन दिच परमात्मा दी सच्ची शोबा उनादे वसी हों दीए एस वाशते परम अनन्दनु प्रापत होके रस मान देने, खिडा मान देने सच्च खंड वसे निरंकार अध्यात्मक मंडल दी पंजमी आवस्ता सच्च खंड परमात्मा की सच जो सच है वो प्रमात्मा है जो प्रमात्मा है वो सच है इस अवस्ता देश पाउच के सैव के इने मनुक सच देशलीन हो जानद है ते वो सच की है मारज के ने निरंग कार आकार तो रेत वजूत तो रेत चकर चेन और बरन जात और पात नहिंजे रूप रंग और रेख बेक को कह न सकत के ऐसा जो निरंग कार है ऐसा जो सच है ओदे भगत जदलीन हो देने तो इस तरह दे भगत नो कहिंदने सच खंडवासी हो गया बड़ा कीमती शबद है जो असी मुर्दियानाल जोड़ के रख दिता है कोई मर जाए तो असी कहे दे निया फलाना सच खंडवासी हो गया नहीं जो जीमदिया जी प्रमात्मा चलीन होया है सच दिछ लीन होया है ओही सच खंडवासी है तो साधना कर देया कर देया जेदी सुर्थ पजवे खंड़ दिछ पहुंची उस पजवे खंड़ नो ही साइब कहिंदने सच खंड सच खंडवसे निरंकार करकर वे खै नदर नहाल उत्थे उसनों ऐसा मैसूस होंद है कि परीपूर्ण प्रमात्मा सारेयां ते निगाह कर रहे है सारेयां ते द्रिष्टी कर रहे है और अपनी द्रिष्टी दे रही सारेयां नो निहाल कर रहे है सारेयां नो महान बना रहे है तित्थे खंड मंडल वरभंड, उत्थे उसनु ऐसा मेसूस होंगे अनेका ही खंड ने। अनेका ही ब्रहमंड ने, भाव खंड दे, ब्रहमंड दे चोटे चोटे टुकडे ने और उन्हा सारेश भगत ने ते भगतां दे प्रमातमा है, प्रमातमा दी मेरभरी दृष्टी सारे पासे व्यापक होके विचर रहीए जे को कथे ता अंत ना अंत उन्हीं इस सच खंड में अवस्ताद अगर कोई कथन करे ता अखीरला शबद उदी रसना तो ए निकलेगा कोई अंत नहीं, कोई अंत नहीं बेयंत है, बेयंत है, बेयंत है तिथे लो लो आकार उत्थे कई लोकां दे आकार दिखाई देने भाव सच खंड देच पाँच के मनुखनों जद अनेकां खंडां प्रहमंडांदा बोद होंदा है, तो उसनों पता चल दा जीवन कई तरह दे है, जिंदगी कई तरह दी है, और कई तरह दे लोक ने, कई तरह दे मनुष ने, और कई तरह दे बेश्तर जीवने अनेकां आकार ने, अनेकां उना दे जीमन दे जो है धंगने इस सिरफ उस दे सोच मंडल देची नहीं उसनों दिखाई दे रहे होंदे ग्यान खण देच ते उस दी सोच मंडल देच आऊँदे पर सच खण देच उन्हों सब कुछ दिखाई दे रहे है उन्हों सब कुछ मैसूस हो रहे है जियों जियों हुकम तिमें त्यों कार फिर उसनों ऐसा मैसूस होंदा है जिमें जिमें सारे यां दो ते प्रमातमा आप हुक्म कर रहे है तिमें तिमें जीव कम कर रहे हैं तिमें उना दा जीवन दा ढंग है सब कुछ प्रमातमा देच है प्रमातमा सब जीवन दे विच है और उस दी सता दे नाल सब कुछ हो रहे है इस तरह दा सच खंड देच पहुंचे हुए महात्मा नो बोध होंदा है उनों मैसूस होंदा है वेखे विक्से कर वीचार सारे नो वेख के ते सारे नी विचार करके परीपूरन प्रमात्मा विक्स दा है खेड़ेच आउंदा है खुश आउंदा है सब कुछ उस दे हुकम देच है और सब कुछ उदी द्रिष्टी देच है कि जैसे अपनी द्रिष्टी देच सब कुछ बेखदा है साभ के ने वो विक्स दा है वो खेड़ेच आउंदा है क्योंके खेडा उस दा सुभा है विगास उस दी जिन्दगी है हुन इस सब कुछ दा वर्नन करना इंज है नानिक कतना करडा सार इसनों कतन करना ऐसा है जैसे लोहा चबाना ओवे तो हुन कौन इना दंदा देनाल लोहा चबावे नानिक कतना करडा एक कथन करना अतियंत करड़ा है अतियंत सक्त है किना के सक्त है सार जिना के लोहा सक्त है तो जिमें लोहे नो मूँ देच पाना ते चबाना कथन है बहुत कथन है इस तरह दी इस करड़ी अवस्तानों इस करड़ी गलनों इस महान गलनों बियान करना अपनी जबान दे रहीं कठन है कठन है जद भी कोई सच खंदेच पहुँचे है उन्हें एही कह देता है कि कहो कभीर गूंगे गुड़ खाया पूछे तो क्या कहिए बिसम बिसम बिसमेही भई है लाल गुलाल रंगारे कहो नानक संतनरस आई है जू चाक मुसकारे पाई साब पाई नंदलाल केनन मगो अजहाले लेली बादिले शौरी दा ऐगो याग नंदलाल दे पागल दिलनू लेला दा किसा ना सुनाओ संसार दा किसा ना सुनाओ कि शराय किसा है मजनू मरादी वाना में साजद में ती मजनू दा किसा ही सुनके में ती प् इस दिवान गी दिच उस दिवान में अवस्तानूं उस पागल में अवस्तानूं उस समाधी लीन अवस्तानूं बयान करना इज है सायव के इने जिमें दंदा देनाल लोहे नू चबाना हुई तो जैसा लोहा चबाना कठन है सच दिपूर्ण अवस्तानूं जबान नाल बयान करना अतियंत कठन है सच देच लीन होना मनुखी जिन्दगी दाधे है सच दी प्राप्ती कर लेना मनुख दी मन्जले मक्सूद है सच सरूप हो जाना समलो लक्ष दी प्राप्ती हो गई ते सच दी चलीन हो ए मनुख दी ए पैचान आवने मिट गए सफल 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 भई या तरा आवन जान रहे मिले सादा जो सच दिच लीन हो गया, सनसारत आमना उजदा सफल हो गया, सफल हो गया, जीवन यात्रा सफल हो गई, क्योंकि सच दिच लीन हो गया, सच दी प्रप्ती हो गई सच अनंद है, सच व्याफक है, सच समान है, सच त्रिगुम अतीत है, और सच सर्व शक्तिमान है सच्च दे विच सच्यार ही लीन हो सकता है ति सच्यार ही करतारदा रूप होंदा है निरंकारदा रूप होंदा है तो पहली पौडी दे अंदर गुरु बाबे ने मनुक दी समूल समस्यादा जिकर कीता है क्यों सच्यारा होई ये क्यों कूड तुटे पाल किमें चूट दी कंद तुटे ते किमें सचयार होया मनुख सच देच लीन होके निरंकार दा रूप होवे सचयार दा रूप होवे अनंद दा सुमा बने तो बाकी दियां पाउडियां देच सेजे सेजे मनुख दी सुर्थ नू उच्चा करके उत्थे ले जाया गया जिसनू आख्या गया सच खंड वसे निरंकार करकर वेखे नदर नहाल दरसल जब जी सावदिच मूल गल्नावी एतिनने कि किमें मनुख सचयार होवे ते सचयार हों दी मूल साधना की है ते साधना तो बाद उपलबदी की है तो जप ते सचदा ही करना है आद सच जगाद सच है भी सच नानिक होसी पी सच सचयार हों ले ते सच देचलीन हों ले जप रसना नाल करना है एक दू जीबो लखोवे लखोवें लखवीस लख लख गेड़ा आखिए एक नाम जगदीस जो जग दीश दा एक नाम इस तरह रसना नाल उचारन कर दा जान्दै, जब दा जान्दै, जब दा जान्दै सेजे सेजे सुर्थ एक दिन उस टेकाणें ते पहुँच दीये जिननों के इनने सच खंड ते जे दिच पौँच के ही परम अनंदी उपलबदी हो जांदी है मनुख नों अपना टिकाना मिल जांदा है तो जब जी साब दी मूल व्याख्या और प्रेरना एही है कि किसे ढंग डाल मनुख सच दे चलीन हो सके ते सच ही प्रमात्मा है, सच ही अनंद है, सच ही खेड़ा है, सच ही मस्ती है और जूट दुख है, जूट अंदकार है, जूट कलेश है जूट है, एक व्यापक कले है, जितना जूटा मनुख होवेगा उतना कलेश देच होवेगा और जितनी मात्रा देच उस दे कुल सच होवेगा उतनी मात्रा देच उस दे कुल सुख होवेगा अगर वो पूरन ता उरते सचयार हो गया है तो फिर पूरन अनन उस दे अंतिशकर्ण देच बिराजमान होके ओ पूर्ण दा रूप ही हो जाएगा निरंकार दा रूप ही हो जाएगा लेजा सच खंड वसे निरंकार सच खंड में अवस्ता देच ओ दे रोम रोम दे अंदर निरंकार वस्ता है ओ निरंकार देच है निरंकार उस देच है और इस तरह दी अनंद में अवस्तान मान के उन्हों मैसूस हो दै कि उस सच देविच ही सब कुछ है अनंद दुनिया बहुत बड़ा पसा रहा है अनंद एक रहा है